श्री सदगुरु महाराज की जय। प्रातः स्मरणीय अनंत श्री विभूषित परमाराध्य संत सदगुरु महर्षि मेँहीँ परमहंस जी महाराज का प्रवचन। संत मत किसको कहते हैं, इस प्रवचन का दूसरा अंतिम भाग। Maharshi Mehi सत्संग सुधा सागर। सब कोई रुपये का मूल्य जाने, पैसे का मूल्य जाने और नोट का मूल्य जाने। हीरा मोती जवाहर अस्त्र शस्त्र बहुत हों और अन्न नहीं हो तो आपकी क्या गति हो। पानीपत की तीसरी लड़ाई खाने के बिना मरहठे के लगभग एक लाख आदमी मर गए। उपनिषद में एक कथा आई है जिसमें लिखा है कि एक ऋषि कुमार को अपनी विद्या का बहुत घमंड था। एक दिन ऋषि ने अपने कुमार को बुलाकर कहा, वत्स, तू ऐसी विद्या जानता है जिसके बिना अन्य सभी विद्याएं फीकी पड़ जाती है। पुत्र ने कहा, जी नहीं। पिता ने कहा, तो जा, एक सप्ताह पर्यंत तू उपवास कर, मेरे पास आ, फिर मैं तुझको वह विद्या सिखाऊंगा। ऋषि आज्ञा पा कुमार सप्ताह पर्यंत उपवास कर पिता के निकट उपस्थित हुआ। ऋषि ने कहा, पुत्र, अमुक वेद की अमुक ऋचा की व्याख्या करके मुझे सुनाओ। पुत्र ने उत्तर दिया, पिताजी, अभी मैं भूख से पीड़ित हूँ, अन्न के बिना मैं बहुत कमजोरी मालूम कर रहा हूँ, उक्ति नहीं आ रही है, बोलने में असमर्थ हूँ, जीवन धारण करना कठिन हो रहा है, कोई भी ऋचा अभी सूझ नहीं रही है। पिता ने कहा, अच्छा तो जाओ, भोजन कर स्वस्थ हो मेरे पास आओ। ऋषि पुत्र ने वैसा ही किया, भोजन कर स्वस्थ हो पिता के सम्मुख उपस्थित हुआ। पिता ने पूर्व कथित वेद की उसी ऋचा की व्याख्या पुनः पूछी। कुमार ने बहुत ही सुंदर ढंग से उसकी व्याख्या की। पश्चात कुमार ने ऋषि से प्रार्थना की, पिताजी, आपने जिस विद्या के लिए मुझसे कहा था वह सिखलाइए। ऋषि ने कहा, पुत्र, वह है अन्न ब्रह्म। जब तक तुम्हारे पेट में अन्न नहीं था तब तक तुम सारी विद्या भूल से गए थे और पेट में अन्न ब्रह्म के पहुंचते ही तुम्हें सारी विद्या की स्मृति हो आई। इसलिए कृषि कर्म आवश्यक है। हमारे यहाँ कहा जाता है, उत्तम खेती मध्यम बान। वेद में में उपदेश आया है कि तुम संसार में अच्छे प्रकार रहो। गाय की सेवा माता की सेवा की तरह करो। हम लोग मिलकर रहें, गौ सेवा करें और खेती करें। खेती करें, गौ पालन करें और एक मेल से नहीं रहें तो ठीक नहीं। जब तक लिच्छवी वंश में मेल रहा तब तक कोई उसको दबा नहीं सका। जब आपस में फूट पैदा हुई तब दूसरे उस पर आकर चढ़ बैठे। वेद में हुक्म है कि आपस में मिलकर रहो और मिलजुल कर ईश्वर की उपासना करो। यह इसलिए कहा कि उपासना ऐसी चीज है जो सबके चित्त को एक सूत्र में बांध देती है। उपासना में स्तुति और विनती भी रहती है। हम लोग धर्म के एक सूत्र में बंधे हैं, इसलिए साल में एक बार भी भेंट करें। हम लोग ऐसा ना सोचें कि संसार ही आधार है। संसार के आधार को जानो। संसार में बिना आधार के वस्तु को नहीं पाते। आधार खोजते खोजते आखिर में ऐसा मिलेगा जिसका आधार कुछ नहीं और वही सर्वाधार है। सर्वाधार को प्रत्यक्ष ज्ञान द्वारा जानने के लिए यत्न पूर्वक नित्य प्रति दृढ़ ध्यान करते रहो। अगर कम समय है तो खड़े खड़े करो। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, तस्मात् सर्वेषु कालेषु मानुष मर युद्धश्च। मन पर नियंत्रण रखना चाहिए, लेकिन नियंत्रण रखना कठिन होता है और नियंत्रित मन के कारण जो नहीं करने का वह भी कर लेते हैं। मन पर नियंत्रण उपासना से होता है, इसमें क्या यत्न चाहिए? इसको प्रकाश में लाने के लिए दादू दयाल जी ने कहा, मन ही सो मन थिर भया, मन ही सो मन लाई, मन ही सो मन मिली रहिया, दादू अनत न जाई। यह मन निशी दिन बाहर ही बाहर जाता है। मन को नियंत्रित करने के लिए उसको अंतर्मुख करना होगा। जिसका मन बाहर बाहर जाएगा उसका मन अस्थिर नहीं होगा। मन दो प्रकार के हैं, तन मन अर्थात शरीर मुखी मन और निज मन अर्थात आत्ममुखी मन। मन का जो केंद्रीय रूप है वह निज मन है, और जो मन इंद्रियों के संग होकर बाह्य विषयों में भटकता है वह तन मन है। मन को बाहर के विषयों में आनंद मिलता है, अंदर में प्रवेश करने पर और विशेष आनंद मिलता है। इसको साधक जानते हैं। मन के सामने ही प्रकाश है। मन ही सन्मुख नूर है, मन ही सन्मुख तेज, मन ही सन्मुख ज्योति है, मन ही सन्मुख सेज। एक ही बात को तीन बार कहा कि मन के सामने में नूर है, तेज है और ज्योति है। यदि विश्वास नहीं है तो करके देखो। जो युक्ति जानता है, अभ्यास करता है तो वह प्रत्यक्ष पाता है। ऐसा नहीं कि मरने पर फल फलेगा। पढ़ना आरंभ करते हो तो पढ़ते पढ़ते ही विद्वान होते हो। इसी तरह ध्यान साधन का आरंभ करो, करते करते इसमें भी पूर्णता मिलेगी। बहुत से गुरु बहुत तरह की दीक्षा देते हैं, लेकिन यह दीक्षा कोई कोई देते हैं। दसवें द्वार की बात जो जानते हैं, उसमें प्रविष्ट होने के लिए जो साधन करते हैं, वे अंदर का आनंद पाते हैं। शरीर नाशवान है, सब दिन एक समान नहीं रहता। कितना भी सुंदर होता है, एक दिन बूढ़ा होता है और शरीर छूट जाता है। इसीलिए भगवान बुद्ध के वचन में आया है, राजा के सुचित्रित रथ पुराने हो जाते हैं तथा यह शरीर भी पुराना हो जाता है, किंतु संतों का धर्म पुराना नहीं होता। संत लोग संतों से ऐसा ही कहते हैं। लोग कहते हैं, इन उपदेशों से मनुष्य निकम्मे हो जाते हैं। मैं पूछता हूँ, क्या बुद्ध भगवान निकम्मे थे? वे बड़े परिश्रमी थे, साहसी थे। दसवें गुरु गोविंद सिंह कैसे थे? खालसा इतिहास पढ़कर देखो। संसार की वस्तुएं नाशवान हैं, इसलिए इसमें आसक्त न हो। अनासक्त जग में रहो भाई, दमन करो इंद्रिन दुखदाई। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, योगी होकर कर्म करो। कौशल से कर्म करने वाले को योगी कहते हैं। ईश्वरपन बुद्धि से कर्म करो, कर्तव्य जानकर कर्म करो, आत्मनिष्ठ होकर कर्म करो। मन विचारा तो मेरे बोध में आया कि दृष्टि योग में आत्मपरायणता होती है। अपना निशाना अपने अंदर है, अपने उस पर लगे रहना यह आत्मरत होने का आरंभ है। इस तरह आत्मा में लगे रहोगे। इसके लिए कुछ एकांत में भी बैठने का समय रहना चाहिए। लोग कहते हैं कि समय नहीं मिलता है। मैं कहता हूँ सिनेमा देखने के लिए समय मिलता है और एकांत में बैठकर थोड़ा ध्यान साधन करेंगे तो क्या समय नहीं मिलेगा। समत्व का समाधि साधन का थोड़ा थोड़ा नित्य अभ्यास करो। जितने बड़े लोग हुए हैं सबने किया है। संसार का भी काम होगा और संसार से छूटने का मोक्ष का भी काम बनेगा। इस वार्षिक सत्संग के अवसर पर जो तीनों दिन शुरू से अंत तक सत्संग वचन सुनेंगे, वे संत मत को समझेंगे कि क्या है। हमारे गुरु महाराज सन अठारह में भागलपुर आए थे। पहले मायागंज मोहल्ले में सत्संग मंदिर था, खपड़े का घर था, टूट गया। अब जो कुप्पाघाट में बना है, उन्हीं गुरु महाराज जी की कृपा से उनकी पुण्य स्मृति में बना है। परम पूज्य गुरुदेव का यह प्रवचन भागलपुर जिला के Maharshi Mehi आश्रम कुप्पाघाट के निकट गंगा तट पर अंठानवा वार्षिक महाधिवेशन दिनांक 10/4/1966 ईस्वी को प्रातःकालीन सत्संग में हुआ था। श्री सदगुरु महाराज की जय।